Hello JEE 2025 aspirants, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अब हमारे 11th के ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स पूरे हो चुके हैं। I am sure कि जब आप लोगों ने प्रिपरेशन शुरू करी होगी तो आप सबने सोचा होगा कि हम टॉप थाउजेंड रैंक लाएंगे JEE एडवांस में, टॉप के आईआईटीज में जाएंगे। लेकिन अब छह महीने बाद धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं स्टूडेंट्स की लाइफ में, राइट? लाइक बैकलॉग आने लग जाते हैं, टेस्ट में शायद स्कोर कम आने लग जाते हैं, स्टडी मटेरियल का कंफ्यूजन हो जाता है, राइट? तो उसी के लिए मैं आपके लिए एक छोटा सा वीडियो लेके आया हूं ताकि 2025 JEE के लिए आपके ये सारे डाउट्स दूर हो सकें। ऑलराइट, लेट्स बिगिन। तो दोस्तों, मेरे एक्सपीरियंस में इस टाइम तक आते आते लाइक फोर टू फाइव मंथ्स हो जाएं जब इलेवेंथ में बच्चे को, तो तीन कैटेगरीज में हम स्टूडेंट्स को डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक होते हैं बिगिनर बच्चे, तो वो बच्चे जिनको अगर मैं आज की डेट में सितंबर में वेक्टर एडिशन का भी क्वेश्चन दूं ना, तो शायद वो स्ट्रगल करेंगे। तो वो उनके वो कोचिंग जा रहे हैं रेगुलरली, वो स्कूल में भी पढ़ाई कर रहे हैं वो, लेकिन अभी वो उस लेवल पे नहीं है जहां वो कंपीट कर पाएंगे, राइट? दूसरे टाइप के बच्चे वो होते हैं जिनमें ज्यादातर हम स्टूडेंट्स को मानते हैं, ज्यादातर बच्चे इसी में होते हैं। दूसरे टाइप के बच्चे वो होते हैं जिसमें ज्यादातर स्टूडेंट्स आते हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जो फाइट मार रहे हैं, जो रेगुलरली पढ़ाई कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी लाइफ में अभी भी कुछ दिक्कतें हैं। शायद उन्होंने पूरी पढ़ाई की फिर भी उनको कुछ समझ नहीं आया, शायद उन्होंने पूरी पढ़ाई की फिर भी मार्क्स नहीं आ रहे मॉक टेस्ट में, उनको शायद स्टडी मटेरियल का कंफ्यूजन हो रहा है। तो दूसरे टाइप के बच्चे वो होते हैं जिनमें ज्यादातर स्टूडेंट्स आते हैं। इस सेगमेंट में 99% ऑफ द JEE एस्पिरेंट्स आएंगे, ठीक है। ये वो बच्चे हैं जो मेहनत कर रहे हैं, दिन के तीन चार पांच घंटे वो पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। उनको शायद प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे कि उनको कुछ टॉपिक समझ नहीं आ रहे, या टेस्ट में मार्क्स उनके कम आ रहे हैं, या उनके बैकलॉग्स आ जा रहे हैं। तो ये वो जनता है जहां पे हमें स्ट्रगलर दिखता है एक बच्चा, ठीक है। और तीसरा बच्चा होता है सेटल्ड, यानी कि वो बच्चे जिनको जिनके नंबर अच्छे आ रहे हैं टेस्ट में, जिनको पता है कि उनको क्या पढ़ना है, जिनकी आदत लग चुकी है छह घंटे पढ़ने की, ठीक है। तो आप यूं समझो कि बिगिनर बहुत कम लोग होते हैं इस फेज में, फाइटर सबसे ज्यादा बड़ी कैटेगरी है, और उसके बाद सेटल्ड बच्चे हैं, ये भी बहुत कम होते हैं। ऑलराइट, तो सबसे पहले मैं बिगिनर बच्चों से बात करना चाहूंगा। अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो सबसे पहले तो घबराओ मत, अपने चेहरे पे एक बड़ी सी स्माइल लाओ। तो आपको एक कहानी सुनाता हूं। मेरे एक पुराने टीचर हुआ करते थे, वो हमें बोलते थे कि अगर कभी तुमसे पढ़ाई ना हो पा रही हो, अगर कोई टॉपिक तुम्हें समझ ना आ, आ रहा हो, तो तुम क्या करो कि तुम ना खुशी से अपने घर वालों को जा जाके बताओ कि मुझसे हो ही नहीं रहा, मुझसे हो ही नहीं रहा, हंसते हंसते बताओ। तो उस टाइम पे हम कहते थे क्या बात कर रहे हो सर, ये खुशी की बात थोड़ी है, ऊपर से तो घर वाले और डांटेंगे। तो वो हमें समझाया उन्होंने, उसके बाद कहते हैं कि देखो, जब मुश्किल टाइम हो ना तो तुम्हारा पॉजिटिव एटीट्यूड ही तुम्हारे साथ देगा, ठीक है। अगर तुम इस टाइम पे, अगर तुम सच में जेन्युइनली एक JEE एस्पिरेंट हो और इस टाइम पे तुम स्ट्रगल कर रहे हो कि वेक्टर को भी ऐड करने में, ठीक है, तो अभी घबराने का टाइम नहीं है, अभी नेगेटिव थॉट्स लाने का टाइम नहीं है। तुम हंसो, तुम स्माइल चेहरे से मत जाने दो और पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ धीरे धीरे आगे बढ़ो। अगर तुमने ये पॉजिटिव एटीट्यूड भी छोड़ दिया तो देखो पढ़ाई तो अभी तुम्हारी एट पार है नहीं, प्लस तुम अगर थॉट्स भी नेगेटिव ही ले आओगे तो फिर कैसे चलेगा मामला। इसीलिए स्माइल मेंटेन करके आराम से आहिस्ता आहिस्ता, अभी तुम बाकी दो कैटेगरीज के बच्चों को देखो ही मत, आप अपनी प्रोग्रेस पे फोकस करें, अपना टाइम टेबल बनाएं और उस छोटे छोटे टारगेट्स को जो आप रोज के लिए लेंगे उनको अचीव करने की कोशिश करें, ठीक है। सेकेंड कैटेगरी मैं लूंगा सेटल्ड बच्चों की। अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं, अगर आप टॉपर बच्चे हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, मगर साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा दोस्तों कि देखो अभी टाइम बहुत बचा है, ठीक है, डेढ़ साल बचा है JEE मेंस को, उसके बाद ऑलमोस्ट टू इयर्स बचे हैं JEE एडवांस को, तो ये टाइम नहीं है कंप्लेसेंट हो जाने का। प्लीज जिस कंसिस्टेंसी और रेगुलरिटी के साथ आपने अभी तक पढ़ाई की है वो गैप को आपको मेंटेन रखना है। प्लीज आप पढ़ते रहिए, क्योंकि अगर मान लो बीच में कभी डेढ़ साल में आपका ये मोटिवेशन टूटा तो शायद आप फिर सेटल्ड बच्चे से फाइटर बच्चे, फाइटर बच्चे से फिर बिगिनर बच्चों में आ जाओगे, ठीक है। तो आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है, ठीक है। फाइनली मैं फाइटर बच्चों की बात करूंगा, जो कि आई थिंक ऑलमोस्ट हम सभी फाइटर ही होते हैं। बहुत वन और टू परसेंट बिगिनर रहेंगे, वन और टू परसेंट बच्चे सेटल्ड में रहेंगे, ज्यादातर बच्चे, इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं, मैं हमेशा कभी अपने आप को सेटल्ड समझा ही नहीं। मेरा आईआईटी बॉम्बे में सिलेक्शन हो गया इवेंचुअली, लेकिन मैंने हमेशा अपने आप को फाइटर ही माना। मैं हमेशा ही बैकलॉग में रहता था यार, मैं हमेशा ही कौन सी बुक से पढ़ूं, क्या पढ़ूं, यही स्ट्रगल में लगा रहता था, ठीक है। तो अगर आप फाइटर बच्चे हो तो ये वीडियो जनरली फाइटर बच्चों के लिए ही है जिनको अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना है, ऑलराइट। तो धीरे धीरे करके मैंने इस पीपीटी में आपके लिए सारी वो प्रॉब्लम्स डिस्कस करी हैं जो कि शायद आप फेस कर रहे होगे। अगर आपकी कोई और प्रॉब्लम्स भी हैं जो आप चाहते हैं मैं डिस्कस करूं, प्लीज कमेंट करना, ऑलराइट। तो सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि हमें करना क्या है, ठीक है, हमारा रोड मैप क्या है, ताकि हम आगे चल के वो प्रॉब्लम्स को भी डिस्कस कर पाए, ठीक है। तो JEE में ना आप बहुत लंबी जर्नी है, इस वजह से आप JEE को एक सिंगल माइलस्टोन वाला इवेंट मत समझो, ठीक है। आप क्या करो, उस इवेंट को तीन पार्ट्स में डिवाइड करो, ठीक है। यहां मैंने आपको दो डेट्स दे रखी हैं, एक फरवरी 2024 और एक सितंबर 2024। तो यहां तक के लिए मैंने आपको एक टारगेट दिया है कि आप फरवरी 2024 तक अपनी 11th की प्रिपरेशन काफी रोबस्टली, काफी सॉलिडली पूरी कर लेना। मतलब कि कम से कम 90-95% आपकी 11th की प्रिपरेशन इस टाइम तक हो जानी चाहिए, ठीक है। मगर प्रॉब्लम्स डिस्कस करने से पहले एक बार अपना रोड मैप देख लेते हैं कि हमें क्या टारगेट करना है। तो देखो फ्रेंड्स, JEE जो है वो लंबी जर्नी है, डेढ़ साल दो साल की जर्नी है, ठीक है। आपको सिर्फ एक सिंगल माइलस्टोन नहीं पकड़ना है कि मैं JEE तक प्रिपरेशन पूरी करूंगा, ठीक है। आपको अपनी प्रिपरेशन को ना फेजेस में डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां मैंने आपको एक बहुत ही हाई लेवल पे, ब्रॉड लेवल पे एक टाइमलाइन दी है कि कब तक आपका क्या सिलेबस पूरा हो जाना चाहिए। तो फरवरी 2024 तक, यानी आज से about 5 to 6 months later, हमें एटलीस्ट अपनी 11th की प्रेप तो 90-95% पूरी कर लेनी है, ठीक है। ये हमारा टारगेट होना चाहिए। चाहे आप बिगिनर हो, फाइटर हो या सेटल्ड बच्चे हो, आपको ये टारगेट लेके चलना है, ठीक है। फिर फरवरी से सितंबर तक हमारी 12th की प्रिपरेशन का टाइम आएगा। फिर अल्टीमेटली फाइनल स्प्रिंट आता है दोस्तों सितंबर से JEE 2025 तक, ठीक है। अब हमारा मेजर पॉइंट क्या है कि ये ये है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट माइलस्टोन, सितंबर 2024, ठीक है। इस डेट तक आते आते आप में दो बड़ी क्वालिटीज डेवलप हो जानी चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है। अब वो क्वालिटीज क्या हैं? Number one, 6 hours of daily study की हैबिट, ठीक है। इस डेट तक आते आते आप में छह घंटे रोज पढ़ने की आदत बन जानी चाहिए। मैं समझता हूं कि छह घंटे कोई छोटा टाइम पीरियड नहीं होता। एक दिन में छह घंटे apart from coaching and school की बात हो रही है यहां पे, एक दिन में छह घंटे apart from coaching and school बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों। और वो क्या पता आप आज की डेट में शायद कर ही ना पा रहे हो, राइट। मगर इस टाइम तक हमें ये हैबिट डेवलप होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो लास्ट के तीन चार पांच महीने रहते हैं ना सितंबर के बाद, उसमें आपको 11th और 12th physics, chemistry, maths सारा कोर्स एक बार या एटलीस्ट दो बार रिवाइज करना ही पड़ता है, वरना अगर आप रिवाइज रिवीजन के बिना जाओगे तो आपकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी आएगी ही नहीं JEE में। प्लस इस टाइम पे आपको मॉक टेस्ट भी देने हैं बहुत सारे, उनकी एनालिसिस भी करनी है, तो टाइम बचता नहीं है इधर। तो आपको ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई इस टाइम पे करनी पड़ेगी फ्रेंड्स, ठीक है। इसलिए नंबर वन क्वालिटी तो है कि आपकी हैबिट डेवलप हो जानी चाहिए। और वो हैबिट हम कैसे डेवलप करेंगे दोस्तों? आज से ना, जैसे जिम जाते हो ना आप, अगर आप जिम जाते हो तो पहले दिन आपसे बहुत भारी वेट नहीं उठता है, लेकिन एक साल रेगुलरली अगर आप जिम चले गए तो शायद आप 50 केजी का भी वेट बड़ी आराम से उठा लो। तो आज से ही वो छह घंटे पढ़ने की हैबिट आपको डालनी है। आज चाहे ना पढ़ पाओ, आज चाहे आप दो ही घंटे पढ़ पा रहे हो, कोचिंग से आते होगे थक जाते होगे, दो घंटे में सो जाते होगे, लेकिन उसको धीरे धीरे ढाई घंटा करो, तीन घंटा करो, चार घंटा करो, करते करते आप डेली का छह घंटे पढ़ने की आदत पे पहुंच जाओ, ठीक है। और दूसरी क्वालिटी है कि आप क्विक रिवीजन रेडी हो, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है क्विक रिवीजन रेडी का? नंबर वन कि इलेवेंथ के हाई वेटेज वाले टॉपिक्स और ट्वेल्थ के हाई वेटेज वाले टॉपिक्स आपने एटलीस्ट एक या दो बार, ठीक है, और उनके पीवाईक्यूज, उनकी डीपीपीज आपने एक या दो बार करी हो। इससे क्या होगा कि जब आप नया कॉन्सेप्ट पढ़ते हो ना, आपको टाइम लगता है, राइट right? लेकिन अगर आपने ऑलरेडी वो कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा तो आप जल्दी से उसको रिवाइज कर पाओगे, ठीक है। एक कंडीशन तो क्विक रिवीजन रेडी की ये है कि आपने हर टॉपिक इंपॉर्टेंट वाला, मेजर वेटेज वाला एक या दो बार किया हो। दूसरी आपकी एक रिक्वायरमेंट ये है कि आपके नोट्स रेडी हो, ठीक है। अब वो नोट्स आपके क्लास नोट्स हो सकते हैं या आपके खुद के हैंड रिटन नोट्स हो सकते हैं। वो नोट्स आपके पास रेडी होने चाहिए, क्योंकि अपने नोट्स जो होते हैं ना, चाहे वो किसी और के खरीद के ले आओ आप नोट्स, आप सोच रहे होगे, लेकिन वो करने में ना मजा नहीं आता है। जो आपने अपने हाथ से नोट्स बनाए होते हैं ना, उनकी वैल्यू कुछ और ही होती है, उनसे आप कुछ ज्यादा समझ पाते हो, कुछ ज्यादा सीख पाते हो, ठीक है। तो आपके अपने नोट्स यहाँ पे रेडी होने चाहिए। तो अगर ये दोनों क्वालिटीज हमें अचीव करनी है इस डेट तक, तो हम इस पूरे टाइम पीरियड को हमें यूज करना है, चाहे हमारी कोई भी सिचुएशन हो, आज हमें ये दोनों क्वालिटीज इस डेट तक डेवलप करनी है। जिस बंदे ने इस डेट तक ये दो क्वालिटीज डेवलप कर ली, उसका सिलेक्शन हो जाता है, जो नहीं कर पाते उनका नहीं होता है, ठीक है। तो अपना टारगेट सितंबर 24 को बनाना है। ऑलराइट, मूविंग ऑन, देखो अब आती है बात कि हम सबसे पहले क्या करें ताकि हमारी वो दो क्वालिटीज डेवलप हो जाएं, हमारी जो इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व कैसे करें, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट इशू जो आता है वो आता है आपकी हेल्थ का। किसी भी हालत में दोस्तों, किसी भी हालत में अपनी हेल्थ पे कॉम्प्रोमाइज मत करना। Health is the most important thing in life, ठीक है। और दोनों एस्पेक्ट्स, आपका मेंटल हेल्थ भी और आपका फिजिकल हेल्थ भी, ठीक है। आपकी जो मेंटल हेल्थ है उसके कई एस्पेक्ट्स होते हैं। आप क्या हमेशा स्ट्रेस में तो नहीं रह रहे, आप टेंशन तो नहीं ले रहे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अगर आपको लगता है कि आपके साथ ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो please talk to your family, please talk to your loved ones, please talk to your friends. And अगर कुछ ज्यादा बड़ा इश्यू है तो please don't hesitate in consulting the professionals also, alright. तो please take care of your mental health, वरना आईआईटी हो भी गया तो भी क्या फायदा, राइट। और सेकंड, आपको अपनी फिजिकल हेल्थ का भी ख्याल रखना है। I would recommend please आप डेली अच्छा खाना खाएं, न्यूट्रिशियस खाना खाएं।
थोड़ा जंक फूड हो सके तो अवॉइड करें, कभी-कभी चलता है लेकिन ज़्यादातर आप जंक फूड ना खाएं। अपनी आईसाइट का ख्याल रखें। JEE की प्रिपरेशन के टाइम पे हमें काफ़ी टाइम किताबों को देखना होता है, लैपटॉप पे देखना होता है, बहुत पास वाली चीज़ें देखनी होती हैं, राइट। तो आप प्लीज़ दूर की चीज़ों पे भी फोकस करने की कोशिश करें अपनी आंखों को रेस्ट देते टाइम। अपने फ्री टाइम में भी सोशल मीडिया वाला इंटरेक्शन मत करें, क्योंकि फिर वो आपकी आईसाइट को और वीक करता जाएगा। ऑलराइट। और फाइनली एक और एडवाइस कि आप रोज half an hour to forty five minutes की एक्सरसाइज ज़रूर करें, और वो एक्सरसाइज किसी भी टाइप की हो सकती है। आप जाके कोई स्पोर्ट खेल सकते हैं, बैडमिंटन खेल सकते हैं, क्रिकेट खेल सकते हैं, या फिर आप सिंपल एक वॉक भी कर सकते हैं। अभी आप यंग हैं, आपको अपनी बॉडीज का ख्याल रखना चाहिए। ऑलराइट। अब फाइनली बात आती है बैकलॉग की। दोस्तों, कई मेरे साथ भी हुआ था, मेरी JEE प्रेप के टाइम पे मेरे कोचिंग सेंटर में रोटेशन, ग्रेविटेशन, वेव्स तक शुरू हो गया था, और जेन्युइनली बताऊं तो मेरा लॉज ऑफ मोशन भी नहीं खत्म हुआ था, ठीक है। तो बैकलॉग जो होता है ना, वो एक ट्रेन छूट रही है ना जैसे, वैसे होता है, ठीक है। अब मान लो आप घर पे बैठ रहे हो, आपकी ट्रेन छूट रही है, तो क्या आप एकदम जल्दी करके घर से निकलने की कोशिश करोगे, या फिर आप आराम से कपड़े पहनोगे, आराम से खाना खाओगे, फिर जाओगे? आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे, राइट। तो आप जल्दी से जल्दी ट्रेन को पकड़ने की कोशिश करेंगे। इसका मतलब क्या, देखो मान लो आपका मोशन में बैकलॉग है, ठीक है। अब अगर आप ये मान के निकले कि नहीं जी मैं तो पहले क्लास नोट्स पढ़ूंगा, फिर स्टडी मटेरियल पढ़ूंगा, फिर एच सी वर्मा पढ़ूंगा, फिर पी वाई क्यू करूंगा, मेंस के भी करूंगा, एडवांस के भी करूंगा, फिर डीपीपीज भी सारी करूंगा, तो फिर तो भूल ही जाओ, दो साल में क्या, तीन साल में क्या, चार साल में भी आपका बैकलॉग खत्म नहीं होगा। आपको क्या करना है इस टाइम पे कि क्लास नोट्स पढ़ने हैं, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं मेंस लेवल के, that is it. Mains level के क्वेश्चंस अगर ना हो तो उनके सोल्यूशन देख के अपनी अंडरस्टैंडिंग को इंप्रूव करना है। बैकलॉग कवर करने का at this stage in your journey, जब आप इलेवेंथ में हो, एग्जाम अभी डेढ़ दो साल दूर है, at this stage of your journey backlog करने का लॉजिक ये है कि आगे आने वाले चैप्टर्स जो कि डिपेंडेंट होते हैं पिछले चैप्टर्स में, जैसे कि रोटेशन जो है वो लॉज ऑफ मोशन पे, वर्क पावर एनर्जी पे, काइनेमेटिक्स पे डिपेंडेंट है, राइट। तो रोटेशन में आपको दिक्कत ना हो जस्ट बिकॉज आपका काइनेमेटिक्स या फिर लॉज ऑफ मोशन या वर्क पावर एनर्जी छूट गया है, तो आप इन चैप्टर्स के बेसिक्स, और JEE मेंस लेवल बहुत आसान है, तो JEE मेंस लेवल तक की नॉलेज अगर आप बिल्ड कर लोगे तो शायद आप रोटेशन के फिर एडवांस क्वेश्चंस को भी अटेम्प्ट कर पाओगे, राइट। बैकलॉग का ये लॉजिक है। लेकिन फिर भी अगर आपको लगे कि इलेवेंथ फरवरी 2024 तक आपका बहुत ज्यादा बैकलॉग बढ़ता ही चला जा रहा है और आपको अल्टीमेटली कुछ चैप्टर्स छोड़ने ही पड़ेंगे इलेवेंथ के, तो मैं आपके लिए कुछ चैप्टर्स की लिस्ट लाया हूं फ्रेंड्स। वो तो आप प्लीज हर सब्जेक्ट में कर ही लेना, क्योंकि वो ना बेस चैप्टर्स हैं जो कि आपको आगे आने वाली केमिस्ट्री और फिजिक्स और मैथ्स के लिए प्रिपेयर करते हैं, ठीक है।
तो जैसे फिजिक्स में एग्जांपल दे रहा हूं, laws of motion, units, basic maths, basic maths includes calculus और vectors, motion, work power, energy, ये चैप्टर्स जो हैं वो बेसिक हैं। बिना लॉज ऑफ मोशन के कई इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चंस भी आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। वैसे ही केमिस्ट्री की भी लिस्ट और मैथ्स की भी लिस्ट मैंने आपके सामने रखी है। अगर आपका बैकलॉग बहुत ज्यादा हो जाता है तो प्लीज एटलीस्ट ये वाले चैप्टर्स आप कर लेना। केमिस्ट्री में तो ऑलमोस्ट ज्यादा, ज्यादातर सिलेबस ही मैंने लिख दिया है, पर केमिस्ट्री की ब्यूटी ये है कि वो एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी कंप्लीट हो जाता है। ऑलराइट, मूविंग ऑन, ये लो टेस्ट स्कोर्स दोस्तों यही सबसे बड़ा ना डीमोटिवेशन का फैक्टर होता है। हमारे कोचिंग सेंटर में हमारा टेस्ट होता है, हमें पता चल जाता है कि यार बाकी बच्चे तो हमसे इतना आगे हैं, मेरी रैंक इतने बच्चों में एक्स वाई जेड आई थी, तो अब तो शायद मेरा JEE नहीं निकलेगा। सारा एक्साइटमेंट, सारी मोटिवेशन लो टेस्ट स्कोर्स खत्म कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे लो टेस्ट स्कोर्स आने की दो सबसे बड़े कारण होते हैं, ठीक है। एक तो ये होता है कि आपको टेस्ट की एंजाइटी है, ठीक है। आप घर में बैठते हो, पढ़ाई करते हो, समझ आता है, क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो, आराम से करते हो, पूरा टाइम लगा के करते हो, कर पाते हो। लेकिन एक टाइम्ड एनवायरनमेंट में, एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में जब आप टेस्ट देते हो तो शायद आपसे नहीं होता, ठीक है। तो अगर आपका ऐसा केस है ना, तो आपसे मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं, आप टेस्ट देने छोड़ना मत। कई बच्चों को देखा है मैंने कि उनके अगर टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे लेकिन उनको घर पे कॉन्सेप्ट समझ आ रहे हैं, तो उनको टेस्ट देना वेस्ट ऑफ टाइम लगता है, वो देने ही नहीं जाते, ठीक है। आप प्लीज ऐसा मत करना। अगर एक ऐसा कारण है जिसकी वजह से मैं खुद आईआईटी बॉम्बे पहुंचा, वो ये है कि मैंने बहुत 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 सारे मॉक टेस्ट दिए। मैं मॉक टेस्ट देता था, घर आके उसकी एनालिसिस करता था, जो क्वेश्चन नहीं होते थे वो उनके सोल्यूशन देखता था, अगर वो समझ ना आए सोल्यूशन देखने के बाद भी तो टीचर से जाके डाउट पूछता था। ऑलराइट, तो आपको भी यही करना है। आप एंजाइटी को, टेस्ट टेकिंग एंजाइटी को या अपनी कह सकते हैं ईगो को साइड हटा के आप ये समझो कि JEE भी अल्टीमेटली एक टेस्ट ही है। अगर आप टेस्ट के कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में परफॉर्म नहीं कर पाओगे तो उस दिन JEE में भी नहीं कर पाओगे और ये दो साल की मेहनत कुछ रंग नहीं लाएगी दोस्तों, ठीक है। एक रीजन तो ये होता है। दूसरा रीजन होता है कि शायद, शायद आपकी अंडरस्टैंडिंग में जो है वो कुछ कमी रह गई है, ठीक है। कोई कॉन्सेप्ट जो आपको लग रहा था क्लोज्ड है, आपने कर लिया है, वो शायद आपको उतनी अच्छी तरह आता ही नहीं है, ठीक है। अब अगर आपकी क्लासेस में वो हो चुका है तो अब आप क्या करोगे? आपके पास एक ऑप्शन तो ये है कि आप यूट्यूब पे जाके देखो, ठीक है। यूट्यूब पे कंटेंट अवेलेबल है, पर कई बार जो होता है वो बहुत इजी लेवल का पढ़ा देते हैं, जिससे कि आपको लगता है कि आपको वो टॉपिक आता है, लेकिन एक्चुअल में वो आता नहीं है आपको, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको एक पेड रिसोर्स बता रहा हूं। हमारी ATP star app में एक कॉन्सेप्ट सेक्शन है जिसमें आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के कॉन्सेप्ट वीडियोस देख सकते हो किसी भी टॉपिक पे। ये कॉन्सेप्ट्स हमारे कोटा के बहुत एक्सपीरियंस फैकल्टीज ने बनाए हुए हैं and this is a very wonderful resource friends. अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो I am sure you will benefit from it.
तो आप अगर वो यूज करेंगे तो I am sure आपके सारी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी। ऑलराइट, तो एक डाउट हमें ये आता है कि हम स्टडी मटेरियल कौन सा करें। तो गाइज अगर आप किसी रेप्यूटेड कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं तो उस कोचिंग इंस्टीट्यूट के क्लास नोट्स, उस कोचिंग इंस्टीट्यूट का study material plus previous year questions mains और एडवांस के लास्ट 20 या 30 इयर्स के अगर आपने कर लिए हैं तो आपकी प्रिपरेशन मोर देन इनफ है। और ऑनेस्टली बताऊं तो इससे ज्यादा शायद आपको टाइम किसी टॉपिक पे देना भी नहीं चाहिए, राइट right? क्योंकि आप सोचो दो साल में आपको 75 चैप्टर्स करने हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में। आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं कि मंथ में कितने चैप्टर्स हैं, राइट right? अगर आप एक चैप्टर पे 10 दिन लगा दोगे तो आप कभी कोर्स पूरा नहीं कर पाओगे फ्रेंड्स। तो फाइनली अगर स्टडी मटेरियल में आपको फिर भी फिर भी कोई बुक्स का सजेशन चाहिए तो मैं ये कहूंगा, देखो सबसे ऊपर मैं मैंने बुक्स की लिस्ट तो दे दी है, लेकिन सबसे ऊपर एक सबसे इंपॉर्टेंट लाइन दी है कि आप एक बुक करना 10 बार रादर देन 10 बुक एक बार, ठीक है। तो फिजिक्स में आप चाहें तो डीसी पांडे या आशीष अरोड़ा में से कोई एक कर सकते हैं। ये जो बुक्स हैं वो रेगुलरली अपडेट होती रहती हैं लेटेस्ट फॉर्मेट ऑफ JEE के अकॉर्डिंग, ठीक है। एच सी वर्मा मैंने जानबूझ के नहीं लिखा है, ऑल्दो वो बहुत अच्छी है थ्योरी के लिए, बट शायद वो JEE के लिए अब उतनी अप्रोप्रिएट रह नहीं गई है जितनी वो 20 साल पहले हुआ करती थी। ऑलराइट, केमिस्ट्री में फिर NCERT is 10 times more important than any source. In fact chemistry के लिए तो मैं ये भी कहूंगा कि आप ना अपने कोचिंग मटेरियल से पहले एनसीईआरटी खत्म करें, specially for inorganic and organic chapters, ठीक है। अगर आपके पास उसके बाद टाइम बचता है तो फिजिक्स में नरेंद्र, फिजिकल में नरेंद्र अवस्थी, ऑर्गेनिक में एम एस चौहान एडवांस वाली, इनऑर्गेनिक में जेडी ली बाय सुदर्शन गुहा, ये आप ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। But this is after you have completed coaching का स्टडी मटेरियल और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। अगेन मैथ्स में उतनी थ्योरी इंपॉर्टेंट नहीं होती जितनी प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट होती है, तो यहाँ पे आप अपना टाइम बचा के सिर्फ स्टडी मटेरियल कोचिंग का प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास टाइम बच जाए तो एक ए दास गुप्ता की एमसीक्यू वाली बुक आती है, सब्जेक्टिव वाली नहीं, एमसीक्यू वाली, और सी इंगेज आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये थी बुक लिस्ट, आप इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं। और I think this covers the broad aspects of all the doubts that students have at this point in their journey. मैं तीनों कैटेगरीज ऑफ स्टूडेंट, बिगिनर हो, फाइटर हो या सेटल्ड बच्चा हो, उनको कहूंगा अभी टाइम बहुत है, आप आज से पढ़ना शुरू करोगे कंसिस्टेंटली, आपको JEE एडवांस में भी कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो प्लीज गाइज आज से मेहनत करनी शुरू कर दीजिए and I wish you all.